मेरे हरियानवासी भाईयों बैनों जैसे हम जानते हैं कि आज 2022 का अंतिम दिन है और कल प्राता है पहली भूर 2023 के किर्णे ये निकल करके आएंगी हम उनका स्वागत करेंगे 2022 का वर्ष एक प्रकार से ऐसा कह सकता हूं कि बहुत ही हमारा यह मिला जुला वर्ष रहा है और इस वर्ष के आज मीतने के बाद न शुरू की थी तब इसी प्रकार से नव वर्ष की भाती शुरू की थी और लगातार आज वर्ष वर्ष की सब बातें विचार करते हैं तो ध्यार में आता है इस यात्रा में बहुत से ऐसे पड़ाव आए बहुत से सज्जन पुरुष मिले बहुत साथी मिले मित्र मिले साथी सार्थी हुए और बहुत से चुनोतियां भी आई बहुत से विरोधियों का सामना भी करना पड़ा लेकन हम भरपूर उत्सा के साथ अपने लक्ष को लेकर हम आगे निरंतर बढ़ते रहे हैं आज हमें संतोश है कि उन बाधाओं के बावजूद विरोधियों किसे चुनोतिय मिलने के बावजूद हम सफलता पुरुवक यहां तक बड़े हैं और आगे 2023 में वर्षबर की यात्रा फिर से हमने शुरू की है जैसा हम जानते हैं कि 2020 और 2021 यह कोविड का एक दो साल का वर्ष लेकिन 2022 में भी बहले ही कम मात्रा में रहा हो लेकिन यह चुनोती लगतर बनी हुई है हमने इसके इलाजे के लिए हर वmakeती के लाज़े के लिए और जो ठीका करन किया जिस प्रकार से देश में सफलतां मिली उसक्ता काम कूम लगातर करते रहे और अपने कर्तव्य से कभी हम पीछे नहीं हटे क्योंकि हम सब लोग कर्तव्य की भावना से लगातार काम करते हैं मैं तो अपने आपको धन्य मानता हूं कि जब गीता के श्लोक कर्तव्य के नाते से जब मैंने पढ़े कर्वन्य वादिकारस्ते मा फलेशु कदा च वास्ते में उनको संतोष भी होता है अननद भी प्राफ्थ होता है अभी कल की ही घटना अगर मलेते हैं देश के अपने प्रधार मत्री श्री नेंदर मोदी जी उनके माता जी माशे बढ़कर के कोई रिष्टा होता नहीं है उनके माता जी हमेशा के लिए हमें छोड़ करके चले गए लगता था कि मोदी जी के जो दिन भर के कारकम होंगे या तो आगे भी कुछ दिनों तक उनके कारकम को स्थागित किया जाएगा लेकिन कर्तवे प्रायणता देखिए वो कर्मयोगी किस प्रकार से माता जी के अंतिम संसकार के ठीक दो घंटे के बाद अपने निश् कर्मयोगी देश के प्रधानमंत्री जब होंगे तो निश्य दूरूप से इस देश को दुनिया में अगरणी देश बनने से कोई रोक नहीं सकता है हमने ये भी देखा है कि दिल्ली का जो राजपत है अब राजपत को वहां से लांगते हुए एक राज जैसी बात मन में ज लेकिन देश के प्रधानमंत्री जी ने उस विश्य को भी कैसे बदला कि राज मार्ग यम को राज का गमंड पैदा न कर दे उस रास्ते को कर्तव पत इसका नाम दिया तो किस प्रकार से कर्तव की बात वो करते थे मेरा कहने का भाव यह है कि आज हमारे लिए एक बड़ी करती है चुनाती यह है कि हर कोई अधिकारों की बात करता है अधिकार मेरे यह होने चाहिए वो होने चाहिए लेकिन करतव की बात अपने कर्म करने की प्रिर्णा यह बहुत कम लोगों में जागती है और इसका सिदा सा कार्ण में मानता हूं कि लगा जो टार्गेट है बहुत ही गकती निश्थ जीवन को जेना चाहते हैं मैं मेरा घर मेरा परिवार लेकिन आज देश में एक बहुत बड़ी ऐसी एक लड़ी खड़ी हो गई है एक शरंखरा खड़ी हो गई है कि जो लोग अधिकारों की वजाय करतवे की बाद स्यादा करते हैं तो उसी करतवे भावना को ले करके हम भी लगातार आगे बढ़ रहे हैं तो इसलिए मित्रो मैं तो आज इस पिछले वर्ष की जो बाधाएं और चुनोतियां उनकी जाब बात कर रहा हूं वहां अगले वर्ष की भी बात में करूंगा हमेशा जब कोई समय भीटता है तो उसके कुछ पर आदमी कुछ सीख लेता है उस सीख के अधार पर नए वर्ष का नए यात्रा का अपना करकमों शुरू करता है और जो उसकी चुनोतियां होती है उन चुनोतियों को भी सामना करने के लिए और निश्य रूप से वह आगे बढ़ने का एक क्रम उसका बनता है हमर लिए ज जब दोजार चौदा में सत्ता में आये थे उसी समय मन में विचार किया था कि बश्टाचार है ये एक ऐसा रोग है ऐसा एक एंसर है कि जिसको समाप्त की बना हम समाज को स्वच समाज ये करना शायद हमाले बड़ा कठिन है तो हमने उसके उपर काम करना शुरू किया और सब के मन में भी एक बात डाली कि आखिर हमको सेवा भाव से काम करना चाहिए हमको सेवक बन करके और हमें जनता को अपना परिवार मान करके ये काम करना है हर्याणा एक हर्याणवी एक इस भाव को ले करके हमको आगे बढ़ना है उसी को ले करके और हम आगे बढ़ते रहे हैं हमारे सामने चुनोती थी किस प्रकार से गरीब परिवारों का उनका जीवन ये सुखी कैसे किया जाए टागेट रखा कि एक लाख गरीब परिवार इनका परिवारों का जो अंतियोदे उत्थान का करें हमें उसमें सवलता मिली है हम आगे बढ़ रहे हैं और धेर देरे व्यवस्था परिवर्तन के काम ये भी हमने उसके अंदर और आगे बढ़ाया है उस व्यवस्था परिवर्तन से भी हम लोग इस रस्टाचार की इस एक प्रकार से इस बिमारी से छुटकारा पाने के लिए हमको लगातार सरकार के जो काम हैं उसको करने के लिए हम आगे कर हैं और सरकार के काम करते करते चाहिए विकास के काम हैं विकास के काम में धेरों हमारी जो जो उपलब्दियां हैं चाहिए वो हमारे जो विद्याले हैं चाहिए विश्व विद्याले हैं चाहिए शिक्षा के भून हैं चाहिए हमने हस्पताल खोले हैं अथ्वा रेल्वे के क इसको नहीं लगा कर बढ़ाया है और किवल इतना मातरी नहीं तो हमने इसके साथ साथ लोगों की जो सेवाएं हैं उन सेवाओं के लिए भी काम किया है शिक्षा है एक बहुत बड़ा एक जय चुनोती हमरे लिए थी कि सेवाओं के काम में यानि कैसे हम आगे बढ़ें वालकों की शिक्षा का स्तर यह कैसे आगे बढ़ें अब को ध्यान में होगा कि हरियाना पहला प्रदेश है जिसने लगभग साथ लाख टेबलेट्स यानि बच्चे को आईटी का उप्यों करके किस प्रकार वो अपनी पढ़ का जो बच्चा है वो यानि जैसे कोईड के अंदरे कठाईयां पैदा हुई थी कि विद्याले में जा भी नहीं सकते थे लेकर जैसे एक अंग्रेजी में कहावत है blessing and disguise एक प्रकार से हमारी उस चुनोती में से निकला हुआ एक अच्छा रास्ता कि हमने आईटी के माद्यम से पढ़ाई अपनी शुरू की online कक्षाएं लगी और टेबलेट के माद्यम से आज बच्चा घर बैठे भी अपनी अच्छी पढ़ाई कर सकता है हमने विद्यालें कि जो शिक्षा का स्तर है वो किस प्रकार आगे बढ़े और आज मुझे संदोश है कि शिक्षा के अंदर हम देश के बाकी राज्यों के तुल्णा में काफी आगे बढ़े हैं इसी प्रकार स्वास्त है स्वास्त हर व्यक्ति का यानि पहली बात तो बिमार नहो बिमार नहो उसके लिए भी तरह तरह के हमने आयुश के नएने जो प्राधान किये हैं हमने आयरुएद के बड़े बड़े जो संस्थान खोले हैं